हेलो दोस्तों, आप में से कई सारे लोगों के मैसेज आ रहे थे कि मैं कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में बताऊं जहां से आपको इजीली internship मिल पाए। आप सबने internshala का तो नाम सुना होगा, लेकिन internshala में internship के लिए काफ़ी ज़्यादा फाइट है। ऐसे में internship मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा चार ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में जहां पे कम कॉम्पिटिशन होने की वजह से आपको ईजिली internship मिल जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे हर ब्रांच के लिए internship अवेलेबल है, चाहे आप बी बी टेक के किसी भी ब्रांच पे हो, Diploma पे हो, mba पे हो, या फिर आप commerce बैकग्राउंड से हो, तो आपको यहाँ पे इजीली internship देखने के लिए मिल जाती है। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने के पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो पहली वेबसाइट है वो है Makeinter। डिस्क्रिप्शन पे मैंने इसका लिंक डाल दिया है, अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे Makeinter की इस वेबसाइट में। यहाँ पे हर फील्ड से रिलेटेड आपको internship देखने के लिए मिल जाएगी। अगर आप यहाँ पे थोड़ा नीचे आके देखते हैं तो यहाँ पे आपको सिटी और कैटेगरी वाइज internship देखने के लिए मिल जाती है। तो अगर आप किसी स्पेसिफिक सिटी पे करना चाहते हैं internship तो भी आप यहाँ से उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप ऊपर आके देखते हैं तो आपको यहाँ पे एक internship का मेन्यू देखने के लिए मिल जाता है। आपको इस पर सिंपल क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने सारी कैटेगरी आने लग जाती है जिसमें आप internship यहाँ से ढूंढ सकते हैं। आपको किसी एक कैटेगरी पे क्लिक करना है, जिस भी कैटेगरी से आप internship में इंटरेस्टेड हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सारे internship का लिस्ट देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आप ऑफिस internship, वर्चुअल internship और कैंपस एम्बेसडर प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको दिए हुए ऑप्शन पे क्लिक करना है और उससे रिलेवेंट जितने भी internship आपके सामने आने स्टार्ट हो जाते हैं। यहाँ पे अगर आप वर्चुअल internship की बात करें तो इसका मतलब होता है work from home. That means आपको ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है, आप कहीं से भी एक काम को कंप्लीट करके इन्हें दे सकते हैं। वहीं पे कैंपस एम्बेसडर का मतलब होता है कि दिए हुए कंपनियों को प्रमोट करना और उनके दिए हुए टास्क को कंप्लीट करना। ना अगर आप किसी भी internship पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे एक अप्लाई का बटन देखने के लिए मिल जाता है, आपको उस पर क्लिक करना है। साथ ही आपको यहाँ पे internship में स्टाइफंड भी ऑफर होता है, उन सबका डिटेल आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा और कौन से ब्रांच के बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं वो सारे ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे सिंपल अप्लाई करना है और आपसे आपकी बेसिक डिटेल और क्वालिफिकेशन डिटेल के बारे में पूछा जाता है, आपको उनको फिल करके अप्लाई कर देना है। इसके बाद अगर कंपनियों को आपका प्रोफाइल अच्छा लगता है तो उनकी तरफ से आपको मेल आता है और यहाँ पे काम स्टार्ट होता है। दोस्तों, जो दूसरी वेबसाइट है वो है Lets Intern। ये साइट काफ़ी अच्छी है अगर आप internship सर्च करना चाहते हैं तो। यहाँ पे आपको पेड और अनपेड दोनों ही टाइप की internship देखने के लिए मिल जाएगी। अनपेड internship का मतलब होता है जब कंपनी आपको टास्क देती है तो उस टास्क को आपको कंप्लीट करके देना पड़ता है, बट इसके बिहाफ में कंपनी आपको कोई भी अमाउंट पे नहीं करती है, आपको सिर्फ सर्टिफिकेट मिलता है internship का, वो भी वर्क कंप्लीट होने के बाद। ऐसे में अगर आपको पेड internship ना मिले तो आप अनपेड internship के लिए भी ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों, internship का मेन मकसद पैसे कमाना नहीं होता, इसका मेन मकसद होता है कंपनी के वर्क कल्चर को समझना। तो ऐसे में अगर आप अनपेड internship भी करते हैं तो इससे आपको एडवांटेज ही होगा। दोस्तों, आपको यहाँ पे कैटेगरी वाइज internship भी देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे कई सारे इसके आपको आइकन देखने के लिए मिल जाएंगे। आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही सारे internship आपके सामने आने स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ पे full time, part time, virtual internship और ब्रांड एम्बेसडर के प्रोग्राम आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है और रिलेवेंट जितने भी internship होंगे आपको दिखने यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आपको डीप लर्निंग और मशीन लर्निंग के कई सारे internship देखने के लिए मिल जाएंगे। इसके लिए आपको यहाँ पे एक अप्लाई का बटन मिलेगा, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर कंपनी को आपका प्रोफाइल अच्छा लगता है तो इस प्लेटफॉर्म के जरिए और ईमेल के जरिए वो आपसे कॉन्टेक्ट करते हैं। दोस्तों, जो तीसरी वेबसाइट है वह है Tulip, जिसको गवर्नमेंट और AICTE द्वारा मैनेज किया जाता है। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ कि किस तरीके से आप इस पर रजिस्टर कर सकते हैं और किस तरीके से आप यहाँ पे internship खोज सकते हैं। इसका मैं अगेन आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा। अगर आप इस प्लेटफॉर्म की बात करें तो जिस तरीके से प्लेटफॉर्म काम कर रहा है, आने वाले कुछ सालों में ये सारे internship प्लेटफॉर्म को पीछे छोड़ देगा, क्योंकि यहाँ पे रेगुलर आपको internship अपडेट देखने के लिए मिल जाती हैं। इस प्लेटफॉर्म में अभी तक लाखों internship अपलोड हो चुकी है और यहाँ पे 95,000 ऐसी कंपनियां हैं जो इस प्लेटफॉर्म में internship को अपलोड कर रही हैं। यहाँ पे आपको गवर्नमेंट internship भी देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों, आपको ये वेबसाइट बिल्कुल मिस नहीं करना चाहिए और वीक में कम से कम दो से तीन बार इस वेबसाइट में ज़रूर विजिट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे रेगुलर internship अपडेट होते रहती है। यहाँ पे अगर आप internship के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जब नीचे आके देखते हैं तो कई सारे स्टेट का आपको यहाँ पे लिंक देखने के लिए मिल जाता है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, इस स्टेट से रिलेटेड जितने भी internship होंगे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पे अगर आप नीचे आके देखते हैं, लोकल बॉडी पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने सारे internship आने स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आपको कई सारे गवर्नमेंट और प्राइवेट internship देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको हर ब्रांच से रिलेटेड internship ऑफर होते हैं। आपको सिंपल अगर किसी internship के बारे में जानना है तो यहाँ पे आपको व्यू का बटन देखने के लिए मिलता है, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, इस internship से रिलेटेड सारा डिटेल आपको दिखना यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है कि internship कितने मंथ का है, आपको यहाँ पे कितना स्टाइपेंड मिलेगा और कौन से ब्रांच के बच्चे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इस पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे अप्लाई बटन को पे प्रेस करना है और उसके बाद आपको अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म किस तरीके से फिल करना है इसके ऊपर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, जिसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, आप उसको देख के इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। दोस्तों, जो फोर्थ internship से रिलेटेड वेबसाइट है उसका नाम है NCS, जिसको गवर्नमेंट के द्वारा ही मैनेज किया जाता है। अगर आप इसकी वेबसाइट को ओपन करके देखते हैं तो आपको यहाँ पे कई सारे Work From Home और internship ऑफर हो जाते हैं। अगर आप Work From Home पे इंटरेस्टेड हैं तो इसके ऊपर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, जिसको आपको मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, आप उस पर क्लिक करके Work From Home किस तरीके से अप्लाई करना है ये देख सकते हैं। अगर आप internship के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आपको यहाँ पे नीचे आना है। यहाँ पे नीचे आने पर आपको फाइंड जॉब करके एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करते हैं आपके सामने सर्च का ऑप्शन आने लग जाता है। यहाँ पे आपको जॉब नेचर को internship पे सेट करना है और यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे लेटेस्ट internship आपको नीचे देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप किसी स्पेसिफिक फील्ड में internship सर्च करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कीबोर्ड का टेक्स्ट बॉक्स देखने के लिए मिल जाता है। वहाँ पे अपने फील्ड को आपको लिखना है और सर्च बटन को प्रेस करना है। जितने भी लेटेस्ट internship होंगे वो आपको नीचे देखने के लिए मिल जाएंगे। आपको यहाँ पे एक अप्लाई का बटन मिल जाता है जिसे प्रेस करके आप अपना प्रोफाइल फिल कर सकते हैं और internship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही आप हमारे telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, जहाँ पे आपको internship से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट होगा वो देखने के लिए मिल जाता है। Thank you.